Overseas prime one sector M में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as of fourth week of September 2023। अगर हम बात करें Overseas Prime वन के ओवरऑल इसमें किस डायमेंशन के प्लॉट हैं, तो इसमें चार मरला और आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं और ये एक मरकज़ है बेसिकली जो chakri road पे फेसिंग है और ये एडजस्टेंट है गेट नंबर वन के साथ और एक्सेस रोड वन के साथ, यानी कि जो भी इंडिविजुअल्स chakri road से अगर एम टू मोटरवे पे capital smart city के interchange के थ्रू जाना चाहते हैं तो गेट के साथ लेफ्ट साइड पर जो पहला मरकज़ है उसके हवाले से ये वीडियो है। Capital smart city overseas prime one sector M का मैप देख सकते हैं और ये मरकज़ बनता है जो chakri road पे एडजस्टेंट गेट है उसके साथ बनता है बिल्कुल। अगर हम बात करें डायमेंशन ऑफ प्लॉट, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी, तो इसमें आठ मरला और चार मरला के प्लॉट्स हैं और इसके अलावा किसी और साइज़ के प्लॉट्स नहीं हैं। लेकिन एक्चुअली यहाँ पे पॉइंट जो है कि वो इसकी डेवलपमेंट की सूरत हाल लोकेशन के हवाले से तो मोस्टली लोग इसको जानते हैं कि जब आप गेट से एंटर होते हैं तो लेफ्ट साइड पर सबसे पहला मरकज़ यही बनता है और इसकी डिटेल्स जो हैं वो आपको ऑलरेडी पता है। लेकिन यही रोड आगे जाके लीड करता है एम टू मोटरवे interchange पे और इसके अलावा अभी और कोई रास्ता मौजूद नहीं है जो chakri road के रेजिडेंट्स को या chakri road पे जो सोसाइटीज़ हैं उनके जो रेजिडेंट्स हैं उनको कनेक्ट कर सके एम टू मोटरवे से smart city interchange के थ्रू, माँ सिवाय इस रोड के। तो इस रोड की इंपॉर्टेंस इस लिहाज से बहुत बनती है और मरकज़ की इंपॉर्टेंस इस लिहाज से बहुत ज़्यादा बनती है। मरकज़ के ओवरऑल बात करें अगर हम, तो आपको इसमें तीन लीनियर पार्क्स मिल जाते हैं। वन लीनियर पार्क ये आ जाता है, सेकंड लीनियर पार्क ये एंड थर्ड लीनियर पार्क आपका ये वाला बनता है। और इसके अलावा एक इसमें मस्जिद मौजूद है और बाकी कार पार्किंग के लिए जो स्पेसेस हैं वो भी ऑलरेडी सोसाइटी ने रिजर्व की हैं। एक्चुअल जो मुद्दा है इसमें यह है कि वो लैंड की डिटेल्स कि इसमें कितना पार्ट ऐसा है जो आपका डिलीवर्ड है और कितना पार्ट ऐसा है आपका जो नॉन डेवलप है। अगर हम बात करें शुरू की, जो पहला आपका ये बनती है इसमें कमर्शियल लेन नंबर सिक्स बनती है, इसके ऊपर जितने प्लॉट हैं वो मोस्टली सारे आठ मरला के प्लॉट्स हैं और तमाम के तमाम प्लॉट्स की जो लैंड है वो ब्राउन हो चुकी है, मासिवाय आखिरी प्लॉट की वो भी तकरीबन क्लियर ही है, ऐसा उसमें कोई लिटिगेशन नहीं है। अगर हम बात करें आगे तो इसके अलावा ये वाला जो साइड बनती है इसमें प्लॉट नंबर आपका कमर्शियल स्ट्रीट नंबर एट, जिसमें प्लॉट नंबर फोर फाइव सिक्स सेवन एट इनकी है लैंड और इसकी बैक वाले चार मरला है उनकी भी लैंड मौजूद है। उसके अलावा जो बाकी प्लॉट्स बनते हैं उनकी लैंड जो है वो सोसाइटी के पास अभी प्रोक्योर्ड नहीं है। तो ये दो मरकज़, ये दो एरियाज़ हो गए। टोटल गिनती के प्लॉट अगर यहाँ पे काउंट करते हैं तो तकरीबन आपके यहाँ पे जो रेजिडेंशियल प्लॉट बनते हैं, कमर्शियल प्लॉट बनते हैं आठ मरला के बारह इधर हैं और तकरीबन छः प्लॉट इधर हैं। अगर हम चार मरला की बात करें तो इसको आप ऑर्डर को सेम काउंट कर लें, तकरीबन आपके इतने ही प्लॉट चार मरला के भी हैं जो डेवलप्ड हैं। अब रिमेनिंग पार्ट जो बनता है वो सारा का सारा जो इस साइड पे है, बैक साइड पे, वो सारा नॉन डेवलप है, जो फिजिकली आप ग्राउंड पे इस गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से विटनेस भी कर सकते हैं कि एक्चुअल ग्राउंड पे क्या स्टेटस है। यहाँ पे सोसाइटी का सिक्योरिटी ऑफिस बना हुआ है, it means कि ये लैंड जो है प्रोक्योर्ड है यहाँ, तो ये वाला पार्ट, यहाँ पर इसमें कोई और मामला ऐसे हैं कि सोसाइटी ने मजीद इसमें ऐसे डेवलपमेंट की जाती बात है। ये लैंड की जो बातें होती हैं ये सोसाइटी की तरफ से पब्लिक नहीं की जाती, जब ये पब्लिक होंगी तो इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से दोबारा अपडेट कर दूँगा। बातें दूसरी साइड पर, ये जो रिजर्व प्लॉट्स हैं इन सारे प्लॉट्स की जो लैंड है आ, सारी तो क्लियर नहीं है, लेकिन मोस्टली जो लैंड है वो मोस्टली क्लियर ही है, क्योंकि ये लैंड के बीच में रास्ता बना हुआ है पीछे जाने का, तो ज़ाहिर सी बात है ये सिक्योरिटी सोसाइटी के सिक्योरिटी ऑफिस है और इस तरफ ये रास्ता लीड करता है ज़ाहिर सी बात है इस पॉइंट को, तो ये लैंड जो क्लियर है। इसमें ये वाला पार्ट है जो इसमें थोड़े मसले मसाइल हो सकते हैं लैंड के, और इसमें पूरे में नहीं, क्योंकि यहाँ भी सिक्योरिटी ऑफिस बना हुआ है और ये रास्ता भी बना हुआ है, तो आप किसी और की ज़मीन पे गुजर के यहाँ रास्ते पे तो आ नहीं सकते, तो डेफिनेटली इस लिहाज से इसकी एक अहमियत बनती है। तो अब आगे जाएँ तो मैं आपको अगर मैं जूम करूँ, ये वाला एरिया क्लियर्ड है एंड ये वाला एरिया क्लियर्ड है, बाकी पार्ट ऐसा है it seems like society के पास ज़मीन है लेकिन ये एरिया डेवलप नहीं है, क्योंकि यहाँ भी कुछ मशीनरी पार्क नज़र आती है। ये सेक्टर के बन, एल बनता है और इसके साथ साथ ये सिक्योरिटी का ऑफिस भी इधर बनता है। मेरा ख्याल है ये वाला पार्ट क्लियर होगा तो सोसाइटी इस मरकज़ को एक ही गो में डेवलप कर देगी। Let's see वो टाइम कब आता है। अगर हम बात करें एक्चुअल साइट के डेवलपमेंट की तो अप्रॉक्सीमेट तकरीबन 10 से 15 परसेंट लैंड है जो ब्राउन हुई है, यानी कि जिस पे आप कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं कि ये वाली लैंड सोसाइटी के पास मौजूद है। रिमेनिंग 85 परसेंट से 90 परसेंट जो लैंड है वो सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। इवन दो अगर एक्चुअल साइट पर आप देखते हैं तो वहाँ पर प्लांटेशन भी हुई हुई है, यानी कि जो जिनके पास वो लैंड है वो उस पर काश्तकारी भी कर रहे हैं और सोसाइटी के पास विजिबली तौर पर वो लैंड मौजूद नहीं है। लेकिन आने वाले दिनों में मोस्ट प्रॉब्ली वो लैंड जो है वो अंडर प्रोसेस होगी या अंडर नेगोशिएशन होगी कि किस रेट पर सोसाइटी को देना है या जो भी मामला होंगे। जब वो लैंड क्लियर होगी तो उसके बाद फिर सेक्टर एम की डेवलपमेंट स्टार्ट होगी। राइट now जे, के, एल और एम सेक्टर जो है Overseas Prime वन के, इन चारों सेक्टर्स की जो लैंड है उनमें से कह लें तकरीबन हार्डली फाइव से टेन परसेंट लैंड है जो सोसाइटी के पास मौजूद है। रिमेनिंग लैंड्स अभी सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। जब वहाँ पे सोसाइटी डेवलपमेंट काम करेगी तो इंशाल्लाह मैं उस हवाले से भी अपडेट कर दूंगा। राइट now जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक्सेस रोड वन के साथ ये आप कंटिन्यू करते हैं towards M two motorway interchange, तो उसके साथ सारा लेफ्ट साइड वाला एरिया बनता है और लेफ्ट साइड वाले एरिया में जहाँ पे आपको मशीनरी पार्क नजर आ रही है ये सेक्टर के का एरिया है और सेक्टर के में एक कनाल और दो कनाल की डायमेंशन के प्लॉट हैं और बिल्कुल अपोजिट साइड पे सेक्टर एच है जहाँ पे एक कनाल की कटिंग्स हैं और वहीं से एक्सेस जाता है डायरेक्टली ओवरसीज़ ईस्ट को। राइट now जो भी एक सबसे ईजीएस्ट एक्सेस है इंटरचेंज से ओवरसीज़ ईस्ट के लिए वो सेक्टर एच के बीच में से जाता है। अभी आपको बैकग्राउंड में सारी लैंड्स क्लियर नजर आ रही होंगी। ये शुरू वाला जो पार्ट आपको नजर आ रहा है जिसमें आपके प्लॉट नंबर, आप कह लें कि सेक्टर एच के अगर प्लॉट की बात करें तो जो स्ट्रीट नंबर फोर में plot number one to plot number twenty two बनते हैं, इनकी लैंड जो क्लियरली विजिबल है ब्राउन हुई हुई है जहाँ मशीनरी पार्कड है। इसके अलावा ट्वेंटी थ्री से लेकर ट्वेंटी थर्टी फाइव प्लॉट नंबर तक सेक्टर एच का वो भी आपको नजर आ रहा है कि वहाँ पर लैंड है। उसकी बैक साइड पर अगर जाते हैं जिसमें स्ट्रीट फाइव है, स्ट्रीट सिक्स है, स्ट्रीट सेवन है, स्ट्रीट आगे फिर एट आ जाती है, फिर रोड टू ए आ जाता है। ये तमाम एरिया जो बनता है उसकी लैंड अभी सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है। जब उसमें डेवलपमेंट होगी तो मैं उसके हवाले से बता दूंगा। फॉर the time being अगर देखें हम, अगर इसमें कंबाइन करें सेक्टर एम को, सब मेनली जो इसमें आप पार्ट देख रहे हैं ये सेक्टर एम का है। सेक्टर एम जो है वहाँ पे चूँकि जो मोस्ट एक्सपेंसिव प्रॉपर्टीज़ हैं वो सेल की गई थी यहाँ पे, यहाँ पे चार मरला का जो कमर्शियल प्लॉट था वो था एक करोड़ पाँच लाख रुपए का, और यहाँ पे जो आठ मरला कमर्शियल प्लॉट था वो एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का प्लॉट था। तो अभी वो जो एरिया बनता है स्पेसिफिकली तो वो एरिया डिलीवर नहीं है। जब सोसाइटी की तरफ से वहाँ पर डेवलपमेंट होगी तो इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से दोबारा वीडियो बना दूंगा। इन जनरल अगर बात की जाए Sector M की इंपॉर्टेंस के हवाले से, तो Sector M जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू और in terms of visibility of capital smart city कि chakri road के ऊपर जिस तरह डिफरेंट हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं chakri road के ऊपर, उनके बड़े प्राइम लोकेशन पे बड़े अच्छी एलिवेशन के साथ क्लास के गेट बने हुए हैं। Capital smart city का अभी chakri road पे कोई विजिबिलिटी नहीं है। अगर आप capital smart city till the time आपको पता नहीं होगा कि आपने विजिट नहीं किया होगा पहले, आप capital smart city को उस तरह से जज नहीं कर सकते, क्योंकि chakri road पे जब आप आते हैं तो सबसे पहले आपकी जो सोसाइटीज़ आती हैं उनके गेट जो हैं वो बड़े प्रोमिनेंट हैं और capital smart city का अभी तक गेट मौजूद नहीं है। रीज़न इज़ कि capital smart city की मैनेजमेंट में सारा फोकस जो था वो इनसाइड डेवलपमेंट पे, जो यानी कि प्रोजेक्ट के अंदर डेवलपमेंट है, प्लॉटिंग पे, उस पर किया था। ओवरऑल जो गेट की विजिबिलिटी है या ओवरऑल जो गेट के साथ मरकज़ है उसको सोसाइटी ने अभी तक फोकस नहीं किया। लेकिन ये मरकज़ जो है ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसी मरकज़ से capital smart city की chakri road पर विजिबिलिटी है वो क्लियर होनी है। यानी कि इस मरकज़ में, क्योंकि किसी और प्रोजेक्ट के पास chakri road में मरकज़ मौजूद नहीं है, तो chakri road पर जो सबसे ग्रैंड मरकज़ बनेगा वो Sector M के नाम से होगा। ऑलमोस्ट यहाँ पे तकरीबन अगर मैं काउंट करूँ तकरीबन ढाई तीन सौ प्लॉट हैं, तकरीबन सारे के सारे जब प्लाजाज बनेंगे तो एक बहुत बड़ा अच्छा मरकज़ नज़र आएगा, डाउनटाउन टाइप। जब उस तरह का मरकज़ यहाँ पे बनेगा तो capital smart city की chakri road विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। मोटर chakri road के अपोजिट साइड में बात करें, जो पीछे जरार कैंप को रास्ता जाता है, उस तरफ भी सोसाइटी का एक कैंप ऑफिस मौजूद है। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले से कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।